Hello everyone, welcome to Pharma Ed. So जो आज हम टॉपिक पढ़ेंगे, मैंने जैसे कि यहाँ पे लिखा है that is the prostaglandin. Okay, सबसे पहले समझते हैं Prostaglandin है क्या। और मैं बता दूं Prostaglandin ये हमारे ऑटोकॉइड के अंदर कवर होने वाला टॉपिक है, बी फार्म के, अ, सिक्स, अ, फिफ्थ सेमेस्टर में कवर होता है, राइट, थर्ड यूनिट में। सबसे पहले समझते हैं Prostaglandin है क्या। So prostaglandin are the free fatty acids. Prostaglandin is the long chain, is the long chain fatty acid. ठीक है, it is, ये क्या है, एक फैटी एसिड की एक लॉन्ग चेन है, राइट। अब इसका रोल क्या है, किस लिए यूज होता है, ये सबसे पहले बनता कहाँ है, ये हमारी बॉडी के ही अंदर बनने वाला एक ऑटोक्वाइड यानी एक मॉलिक्यूल है। इसका रोल क्या है, सिग्नल ट्रांसडक्शन में। सिग्नल ट्रांसडक्शन मतलब सिग्नल को आप बोल सकते हैं कि ट्रांसड्यूस करने में या सिग्नल प्रोड्यूस करने में इसका रोल है। किस तरीके से signal, pain and inflammatory signal, right. So this, this is the molecule which involve in the signal transduction during the pain and inflammatory, uh, condition, right. यानी कि ये वो मॉलिक्यूल है जो पेन और इन्फ्लेमेशन की कंडीशन में सिग्नल जनरेट करता है। भाई जैसे हमें पेन हो रहा है तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे बॉडी पार्ट दर्द कर रहा है या हमें बॉडी में पेन हो रहा है, तो कैसे, कुछ तो सिग्नल मॉलिक्यूल हमें सिग्नल देंगे ना, तभी तो हमें पता चलेगा कि यहाँ पे हमें पेन इंड्यूस हो रहा है। तो ये जो पेन इंड्यूस हो रहा है उसका जो हमें पता चलता है that is because of this prostaglandin. So it is a signal molecule. जैसे हमारी बॉडी में नर्वस सिस्टम है ना, नर्वस सिस्टम का क्या, क्या रोल है कि हमारी बॉडी में जितने भी सेंस हैं उनको जनरेट करना, सिग्नल लाना, सिग्नल रिसीव करना। तो इसी तरीके से Prostaglandin एक तरह का सिग्नल मॉलिक्यूल है जो सिग्नल ट्रांसडक्शन में इन्वॉल्व होता है और पेन एंड इन्फ्लामेटरी सिग्नल्स को जनरेट करता है, राइट। सो हम लिख सकते हैं it is a it is a molecule, it is a molecule involved in the involved in the signal transduction, signal transduction during, during pain and inflammation, pain and inflammation, inflammation, right. So ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो पेन एंड इन्फ्लेमेशन में इन्वॉल्व होता है, राइट। किस तरीके से ये पेन एंड इन्फ्लेमेशन में इन्वॉल्व होगा समझते हैं। सबसे पहले हम एक चार्ट समझते हैं। इस चार्ट के ऊपर हमारे कई सारी चीज़ें जो है वो डिपेंड है। फॉर एग्जांपल जो भी मैं मैकेनिज्म बताऊंगी, जिस मैकेनिज्म के बेसिस पे Prostaglandin काम करता है या जिस मैकेनिज्म के थ्रू Prostaglandin बनता है, राइट, उस पे उस मैकेनिज्म को डिस्कस करेंगे और उसी मैकेनिज्म पे हम Leukotrienes किस तरीके से बनते हैं वो भी एक्सप्लेन होगा।
साथ ही साथ में ये मैकेनिज्म जो मैं बताऊंगी इसमें हमारे nsaids का भी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इन्वॉल्व हो जाएगा। देखते हैं कैसे। ओके, तो सबसे पहले आता है हमारा क्या, that is a membrane, membrane phospholipids, phospholipids. अब ये मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स कहाँ से आते हैं? मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स जब भी कोई इंजरी हो जाती है, for example this is our skin, okay, this is our skin tissues. अब इस स्किन टिश्यूज में जब भी कोई इंजरी हो जाए, कोई टीयर्ड हो जाए, कोई बर्न हो जाए, कोई वुंड हो जाए, कुछ भी तरीके के हो जाए, तो उस कंडीशन में जो टीयर्ड सेल्स हैं, जो इंजर्ड सेल्स हैं या जो डैमेज्ड सेल्स हैं, उनसे एक एंजाइम रिलीज होता है। इस टीयर या बोल सकते टीयर, डैमेज्ड या वुंड की कंडीशन में जो भी हमारे टिश्यूज़ हैं या जो भी हमारे सेल्स हैं, उनसे एक एंजाइम रिलीज होता है। उस एंजाइम का नाम होता है मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स, राइट। अब मैंने बताया कि Prostaglandin भी क्या है, एक फैटी लॉन्ग चेन फैटी मॉलिक्यूल्स हैं। तो फैटी मॉलिक्यूल्स मतलब वो भी एक लिपिड से ही ओरिजिनेट हुए हैं, तभी वो फैटी मॉलिक्यूल्स है, राइट। अब ये मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड किससे रिलीज हो रहा है? डैमेज सेल्स, टीयर सेल्स या वुंड की जो भी जितनी भी सेल्स हैं जहाँ पे इन्फ्लेमेशन हुआ है उससे रिलीज हो रहे हैं। अब ये मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड एंजाइम है जिसका नाम है phospholipase A two, phospholipase A two, this is the enzyme, right. इस मॉलिक्यूल को ये एंजाइम फिर फर्दर ब्रेक करते हैं किसमें? यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है जिसका नाम है Arachidonic Acid। Arachidonic Acid क्या है, मतलब ये जो है ये arachidonic acid, this is a precursor molecule for the synthesis of prostaglandin. जो Prostaglandin बनेगा उसके लिए ये प्रिकर्सर मॉलिक्यूल है, स्टार्टिंग मॉलिक्यूल है, इसी से Prostaglandin अब बनेगा, राइट। कभी-कभी ये क्वेश्चन में पूछा जाता है कि Arachidonic Acid कहाँ, मतलब Prostaglandin का प्रिकर्सर क्या है, Leukotrienes का प्रिकर्सर क्या है। तो ल्यूकोट्राइन्स प्लस Prostaglandin या कॉक्स का, उस सब का प्रिकर्सर हमारा क्या होता है, दैट इज Arachidonic Acid। और इस Arachidonic Acid का प्रिकर्सर क्या है, मेम्ब्रेन फॉस्फोलिपिड्स। अब होता क्या है, होता ये है कि ये जो Arachidonic Acid है ये मेटाबोलाइज होता है। मेटाबोलाइज मतलब ब्रेक डाउन होता है। किस किस चीज़ में ब्रेक डाउन होगा, ये बनाएगा ब्रेक डाउन होकर के दो चीज़ें। एक ये बनाता है क्या, जिसका नाम है COX-1 and COX-2, metabolise होकर के COX-1, ध्यान से समझिएगा, एंड एक बनाता है COX-2। साथ ही साथ ये मेटाबोलाइज होगा दूसरे ल्यूकोट्राइन्स में, लाइपोक्सीजन, सॉरी ल्यूकोट्राइन्स में।
Leukotrienes, यहाँ पे I E N S, leukotrienes. लेकिन ये Arachidonic Acid दो मॉलिक्यूल बना रहा है, किस तरीके से बना रहा है, राइट। अब COX 1, COX 2 भी बना रहा है एंड Leukotrienes भी बना रहा है। ध्यान से समझ, कॉक्स का मतलब है Cycloxygenase, Cycloxygenase 1, Cycloxygenase 2, यहाँ पे Leukotrienes कैसे बन रहे हैं? यहाँ पे जब Arachidonic Acid मेटाबोलाइज होगा इन कंपोनेंट्स में, लेकिन कौन मेटाबोलाइज करेगा? COX 1 and COX 2 metabolise होगा, मतलब बनेगा किसके प्रेजेंस में? Cyclooxygenase नाम के एंजाइम के प्रेजेंस में। Cyclooxygenase नाम का एंजाइम COX-1 और COX-2 बनाएगा। सेम वैसे ही Lipoxygenase नाम का एंजाइम Leukotrienes बनाएगा। मतलब कि दो मॉलिक्यूल बन रहे हैं तो दोनों के लिए प्रिकर्सर भी अलग-अलग, दोनों, दोनों के लिए एंजाइम भी हमारे अलग-अलग होते हैं, राइट। तो Arachidonic Acid मेटाबोलाइज होगा, यहाँ पे याद रखिएगा क्योंकि कभी-कभी वाइवा में क्वेश्चन पूछा जाता है कि Arachidonic Acid COX-1 और COX-2 में क्यों बन रहा है, कैसे बन रहा है, तो मेटाबॉलिज्म होता है इसका, यानी ब्रेकडाउन होगा, और वो ब्रेकडाउन कौन करता है, तो ये एंजाइम ब्रेकडाउन करते हैं। अगर Cyclooxygenase ब्रेकडाउन करेगा तो COX-1 और COX-2 बनेगा, और अगर Lipoxygenase ब्रेक करेगा तो Leukotrienes बनेगा, राइट। अभी हम बात करेंगे बेसिकली Prostaglandin पे, तो हम, हमें फोकस करना है इस कॉक्स पे। अब कॉक्स का फुल फॉर्म मैंने क्या बताया, Cyclooxygenase, COX-1 and COX-2, right. अब यहाँ पे COX-1 COX-2 का रोल क्या है? ये जो COX-1 है ये इंड्यूसिबल एंजाइम है। क्या है ये? इंड्यूसिबल, या it is not enzyme, it is an inducible product या inducible substance, component, component release during, released during pain, inflammation, inflammation, injury, right. यानी कि ये जो COX-2 है ये तब रिलीज होगा जब कोई भी पेन होगा, इन्फ्लेमेशन होगा, कोई भी इंजरी होगी, उस कंडीशन में ये COX-2 उस इंजर्ड सेल के पास रिलीज होगा, राइट। यानी कि ये तभी रिलीज होगा जब सेल इंजर हो जाएगी, वुंड हो जाएगा या कोई भी ऐसी कंडीशन हो जाएगी। COX-2 का। अब COX-1 क्या करता है? COX-1 हमारी बॉडी में वेरियस टाइप्स ऑफ Prostaglandin को, ओके, तो हमारा जो COX-1 होता है वो हमारा बनाता है P G I two, P G F two, P G E two, P G D two and T X eight, यानी कि थ्रोम्बोक्सिन, यानी कि prostaglandin I two, prostaglandin F two, prostaglandin E two, prostaglandin D two and thromboxane. इसको याद करने का एक तरीका सिंपल सा है, A B C D, D E F G H को स्किप कर दें तो आई, तो A B C D E F G H को स्किप करके आई, यानी कि ये हमारे चार तरीके के प्रोस्टाग्लैंडिन और एक हमारा थ्रोम्बोक्सेन्स होता है। And these all the prostaglandin are constitutive. Constitutive का मतलब कि सेल को बनाने में हेल्प कर रहे हैं, राइट। यानी कि सेल के आप बोल सकते हैं कि बॉडी में एक कॉन्स्टिट्यूटिव मैकेनिज्म है किसी चीज़ को बनाने में या किसी चीज़ की हीलिंग में, या आप बोल सकते हैं कि, अ, सेल की क्लीनिंग में इनका रोल है, राइट। इसके अलावा बहुत सारे कॉन्ट्रैक्शन में इनका इन्वॉल्वमेंट होता है, स्टमक में एक म्यूकस की लेयर जो बनाते हैं उसके लिए प्रोस्टाग्लैंडिन रिस्पॉन्सिबल होता है। बहुत सारे रोल है हमारे जो कि बेनिफिशियल हैं और उसमें हमारा COX 1 ही रिस्पॉन्सिबल होता है। सो, जब हम नेक्स्ट अपनी, अ, क्लास पढ़ेंगे उसमें हम पढ़ेंगे कि what are the uses of prostaglandin in our body, हम क्यों पढ़ रहे हैं प्रोस्टाग्लैंडिन और उसका रोल क्या है। इसके अलावा जब हम nsaids पढ़ेंगे तो इस मैकेनिज्म को एक बार फिर से गो थ्रू करेंगे और हम देखेंगे कि जो हमारी ड्रग्स होती हैं nsaids, non steroidal anti inflammatory drugs, वो किस पे काम करती हैं, पेन को कम करेंगी तो जाहिर सी बात है वो COX 2 पे काम करती हैं, राइट, जो सेलेक्टिव होती हैं। ये भी बात है कि जब मैं पढ़ाऊंगी तब एक्सप्लेन करूंगी कि nsaids में भी सेलेक्टिव COX 2 इनहिबिटर्स आती हैं एंड एक होती है नॉन सेलेक्टिव जो COX 1 और COX 2 दोनों को ब्लॉक करती हैं, और जब ड्रग दोनों को ब्लॉक करेगी तो उसके एडवर्स इफेक्ट ज़्यादा होंगे, जाहिर सी बात है। और जो सिर्फ COX 2 को ब्लॉक करेगी, सिर्फ पेन को कम करेगी, इन्फ्लेमेशन को कम करेगी, तो वो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिट होगी, राइट। तो वो हम हमारे nsaids में पढ़ेंगे डिटेल में, ओके। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे प्रोस्टाग्लैंडिन एंड देयर यूजेस के बारे में, ओके। थैंक यू.